रतन सूत्र नंबर 16, 17, 18 महा मच्चु विजे सूत्र या महा मच्चु विजे सूत्र के आखरी ये गाथाएं हैं पंदरा तक जो गाथाएं उसमें संग के धम के और बुद्ध के जितने गुण है अच्छे अच्छे वो बताए गए हैं और जो ये 16, 17, 18 इसमें धम को और संग को और बुद्ध को नमशकार किया गया है वही जो पहली गाथा और दूसरी गाथा है उसके साथ है तीनों गाथा हैं लगबग ऐसी हैं बस लाश्ट में एक सेंटेस बदलता है बुद्ध को धम को और संग को यानीद भूतानी समागतानी भुम्मानी वा यानी वे अंत लिखे तथा गतं डेव मनुस्य उजितंग बुद्धं नमस्साम सुवत्ती होतु धम्मं नमस्साम सुवत्ती होतु संगं नमस्साम सुवत्ती होतु यानीद भूतानी समागतानी ये बड़ा फेमस वाक्य है यानीद भूतानी का मतलब है इस समय कितने भी भूत है भूत का मतलब है प्राणी जो प्रजेंट में हैं प्राणी हैं समागतानी मतलब सब एकत्थित हो जाएं जो एकट्टे हो जाएं जो एकट्टे हो जाएं भुम्मानी वा यानि वे अनन्त लिक्के भुम्मानी वा यानि कि जो प्रत्वी पर है या वो जो आकास और अंत्रिश के बीच में प्रत्वी के बीच में सारे विद्मान है तथा गतंग देव मनुस्य पूजितंग तथा गतंग को यानि तथा गतंग का मतलब है तथा गत को बुद्ध को देव मनुस्य पूजितंग देव मनुस्य जिनको पूजिता है यानि कि जो पूजित हैं देव और मनुस सब सबस्वास्ति हो जाए महामारी खतम हो जाए सारे प्राणी द्वारा से ठीक हो जाए सूखा चला जाए, भुकमरी चली जाए, ऐसा हम बोलते हैं, फिर हम दूसरे में यानि ये सोले है और सत्रे में हम बोलते हैं, धम्मन नमसाम सुवत्ती होतू, बाकी तीनों लाइन सेम रहती हैं, यानीद भूतानी समागतानी, भुम्मानी वा यानी वे अंत लिखे, तथा ग तथा गतंग देव मनुस्य पूजितंग, धम्मन नमसाम सुवत्ती होतू, इस परकार तीनों जो बुद्ध, धम और संग हैं, उनको नमस्कार करके, ये जो रतन सूत है, ये रतन सूत यहां पूरा होता है, रतन सूत को हिंधी में और पाली में मैंने पूरा स्रीज में बताया है, फिर भी मैं एक वार आपको एक हिंधी में इसका सल, क्योंकि अभी सब लोग हिंधी समझते हैं, हिंधी का मतलब है पाली ही हिंधी है, हिंधी नाम तो इसका भी बढ़ा है, करीब 180 साल 20 साल पहले, उ साथ्या की भासा बोल सकते हैं धन्यवाद धन्यवाद आप सभी से ये निविदन है कि अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगती है या बाकी वीडियो अच्छी लगी है और आपको लगता है कि धम की वीडियो किसी को और मिलनी चाहिए या किसी को गिफ्ट में भेजनी चाहिए या किसी भासा में कनवर्ट करके आगे बढ़नी चाहिए या प्रिंट में किताब में चाहिए या इसकी जो आडियो है उसे निकाल के भेजना चाहिए या इसका किसी पार्ट को इस्तेमाल करना चाहिए तो आपको लिबर्टी है, आपको छूट है ये सभी कॉपिराइट फिरी हैं आप अपने फेस्बुक पे, अपने पेज पे, अपने टूटर पे या अपने हंडल पे या लिंक को कहीं भी शेयर कर सकते हैं, कहीं भी चला सकते हैं आप यूटूब पे चला सकते हैं, अपने नाम से चला सकते हैं इसके लिए इजाजत लेने की या परमिसल लेने की बिलकुल भी जरूरत नहीं है आप इसको अपना मान के चलाएं क्योंकि धम सब का है हम जो बताते हैं वो भगवान बुद्ध का है या महापुर्सों का है उन्हें की बात को सलभासा में बताते हैं हमारा सिर्फ इतना राइट है इस पर कि हम इसको लोड कर देते हैं बाकी सारी ये पूजी आपकी है धन्यवाद संखन शरनं गर्चा में उतं शरनं गर्चा में संखन शरनं गर्चा में संखन शरनं गर्चा में कर दो